Hello everyone, welcome to All India Students Community. मैं All India Students Community में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के सभी इंपॉर्टेंट current affairs हम हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज के अंदर कवर करेंगे और ये current affairs सेशन आप लोगों के सामने दो पार्ट्स के अंदर होगा। पहले पार्ट में हम current affairs को डिटेल में जीके के साथ लिंक करके पढ़ेंगे ताकि जिससे कि आपका स्टैटिक जीके और जीके इंप्रूव हो। दूसरा दूसरे पार्ट के अंदर हम one liners current affairs Hindi और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज के अंदर कवर करेंगे। So there is lot to know and lot to discuss. अगर आप इस वीडियो का पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक अवेलेबल करा दिया है, वहां से आप इस वीडियो का पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर आप व्हाट्सएप या टेलीग्राम पर मुझसे जुड़ना चाहते हैं कि आपको पीडीएफ सीधा आपके नंबर पर मिलते रहें तो उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। तो चलो अब स्टार्ट करते हैं आज के हमारे इंपॉर्टेंट current affairs के साथ। और आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, Which state has launched Atmanirbhar Sahay Yojana to help lower middle income group? निम्न मध्य आय वर्ग की सहायता के लिए किस राज्य ने आत्मनिर्भर सहाय योजना शुरू की है? आत्मनिर्भर सहाय योजना, तो आत्मनिर्भर सहाय योजना स्टार्ट की गई किसके द्वारा? गुजरात सरकार द्वारा। तो करेक्ट आंसर होगा गुजरात। अब सवाल उठता है, ये आत्मनिर्भर सहाय योजना है क्या? आत्मनिर्भर सहाय योजना के तहत जो मध्य आय वर्ग वाले लोग हैं उन लोगों को बैंक जो है एक लाख रुपए तक का लोन देगा। कितने लाख रुपए तक का? एक लाख रुपए तक का लोन देगा मध्य आय वर्ग के लोगों को हेल्प करने के लिए। और इसके लिए वो सिर्फ दो परसेंट जो है इंटरेस्ट, एनुअल इंटरेस्ट लेगा बैंक। और एक लाख दस लाख फैमिली को, दस लाख लोगों को ये लोन दिया जाएगा, जिससे कि वो अपना रोजगार आत्मनिर्भर बने और किसी पर डिपेंड ना रहे और अपने रोजगार को शुरू कर सके। तो ये योजना स्टार्ट की गई है आत्मनिर्भर सहाय योजना गुजरात सरकार द्वारा। I hope आपको समझ भी आ गया होगा इसका काम क्या है कि बैंक जो है दस लाख लोगों को एक एक लाख रुपए का लोन देगा दो परसेंट एनुअल इंटरेस्ट से, ताकि वो अपना खुद का एक छोटा सा रोजगार स्टार्ट कर सके और वो किसी और पर डिपेंड ना रहे। तो ये है आत्मनिर्भर सहाय योजना। अगर हम अब बात करते हैं गुजरात की, गुजरात भारत का वो राज्य है जिसका कोस्ट लाइन सबसे बड़ा है। ये मतलब समुद्री तट को सबसे आ, सबसे दूर तक टच करता है बाकी in comparison to all other states of India. ठीक है, अगर हम यहाँ के बात करते हैं गवर्नर की, यहाँ के गवर्नर कौन है? आचार्य देवव्रत। आचार्य देवव्रत जो है यहाँ के गवर्नर हैं। सीएम है विजय रूपाणी। अगर हम पॉपुलेशन की दृष्टि से देखते हैं तो ये पांचवें नंबर पर आता है पॉपुलेशन के अकॉर्डिंग। ठीक है, अगर हम देखते हैं डिस्ट्रिक्ट में तैंतीस, टोटल डिस्ट्रिक्ट यहाँ पर तैंतीस है। राज्यसभा की बात करें तो यहाँ पर ग्यारह सीटें हैं, लोकसभा की छब्बीस। यहाँ का national park Gir national park, Gir ये कहाँ पर है? ये गुजरात के अंदर ही है। अगर हम बात करें सोमनाथ मंदिर, महमूद गजनी ने जिसको सत्रह बार लूटा था, याद है सोमनाथ मंदिर, ये भी गुजरात के अंदर ही है सोमनाथ मंदिर।
एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, अभी हाल ही में गुजरात ने कुछ ऐप्स लॉन्च की और यहां से क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कोविड नाइन्टीन के दौरान कुछ ऐप लॉन्च किए गए हैं गुजरात द्वारा, वो कौन कौन से हैं। एक हाल ही में लेटेस्ट, सबसे लेटेस्ट जो एक दिन पहले लॉन्च किया गया है कांग्रेस द्वारा, गुजरात में जो कांग्रेस है उसने लॉन्च किया और इस ऐप का नाम है ई जनमित्र कोविड नाइन्टीन ऐप, ई जनमित्र कोविड नाइन्टीन ऐप। तो ये ऐप जो है ये यहाँ की राज्य सरकार ने नहीं, ये कांग्रेस ने लॉन्च किया है। ई जनमित्र कोविड नाइन्टीन ऐप ये कांग्रेस, इंडियन नेशनल कांग्रेस ने लॉन्च किया है गुजरात के अंदर लोगों की सहायता करने के लिए। वहीं पर गुजरात सरकार ने एक ऐप लॉन्च किया था जिसका नाम था G I S based app, G I S based app ये गुजरात सरकार ने लॉन्च किया था। इसके तहत, इस ऐप के तहत हर घंटे एक व्यक्ति को अपना लाइव लोकेशन भेजना होता था कि कहीं लोग इधर उधर तो नहीं घूम रहे हैं जिनको क्वारंटाइन किया गया था। तो ये था जी I S based app जिसको लॉन्च किया था गुजरात सरकार ने। अब बढ़ते हैं आगे। How many Rafale fighter jets are set to arrive in India by July end? जुलाई अंत तक भारत में कितने राफेल फाइटर जेट्स आने वाले हैं? तो हमारा इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा चार। जुलाई अंत तक भारत में चार राफेल फाइटर जेट्स भेजे जाएंगे, जो कि अगर कोरोना वायरस ना होता तो ये मई के एंड तक ही आने थे, इसी महीने में, लेकिन इस डील को थोड़ा क्या कर दिया गया है, आगे बढ़ा दिया गया है कोरोना वायरस के चलते। और अब जो है ये चार जो राइफल सॉरी राफेल फाइटर जेट्स हैं ये आएंगे जुलाई 2020 तक। अगर हम बात करें राफेल राफेल फाइटर जेट्स को बनाया किसने है, तो एक संस्था है, आप बोल सकते हैं इसके जो मैन्युफैक्चरर हैं वो फ्रांस की दसोल्ट एविएशन कंपनी है। कौन सी? Dassault, Dassault aviation, Dassault aviation द्वारा इसको बनाया गया है और फ्रेंच एयरफोर्स के पास भी ये है। अब भारत भी राफेल फाइटर जेट्स को खरीद रहा है। अगर हम बात करें फ्रांस की, फ्रांस का कैपिटल क्या है? पेरिस। यहाँ के प्रेसिडेंट कौन है? Emmanuel Macron. इमैनुअल मैक्रोन जो है ये फ्रांस के प्रेसिडेंट हैं, इमैनुअल मैक्रोन। अगर बात करते हैं अपर हाउस की, यहाँ के अपर हाउस को बोला जाता है, जैसे हमारे यहाँ पर अपर हाउस को क्या बोलते हैं? राज्यसभा, ऐसे ही फ्रांस में अपर हाउस को सीनेट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सीनेट। और हमारे यहाँ लोअर हाउस को क्या बोलते हैं? लोकसभा। यहाँ पर इनके लोअर हाउस को बोलते हैं नेशनल असेंबली। क्या बोलते हैं? नेशनल असेंबली। एग्जाम में पूछा जा चुका है इसलिए बता रहा हूँ, ठीक है। यहाँ की करेंसी क्या है फ्रांस की? फ्रांस की करेंसी है यूरो और फ्रैंक। यूरो और फ्रैंक दोनों ही फ्रांस फ्रांस की कंपनी जो है मुद्रा है, यूरो और फ्रैंक। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है? Who among the followed who among the followed who among the followed was denied the right to appeal against his extradition order at the UK Supreme Court? Who among the following होगा यहाँ पे, who among the following was denied the right to appeal against his extradition order at the UK Supreme Court? किसे यूके सुप्रीम कोर्ट में उनके प्रत्यर्पण आदेश के खिलाफ अपील करने के अधिकार से वंचित कर दिया गया है? तो आपको पता होगा जो विजय माल्या है, ठीक है, विजय माल्या किंगफिशर कंपनी के मालिक, इन पर आ, केस चल रहा है क्योंकि ये भारत को छोड़कर और आ, भाग गए थे, इन पर जो पैसा था उन्होंने वो भी नहीं आ, दिया था। तो अब क्या किया है कि भारत इनको वहां से लेकर आना चाहता है, ठीक है, वहां से लेकर आएगा, अपने जेल में बंद करेगा। तो यहाँ पर प्रत्यर्पण संधि यही होती है, एक्स्ट्राडिशन ट्रीटी, जिसके बारे में मैं आपको पहले भी बता चुका हूं। तो एक्स्ट्रेडिशन ट्रीटी के तहत जो भारत के मुजरिम हैं और वो कहीं दूसरे देश में रहते हैं उनको भारत लाया जाता है इस ट्रीटी के तहत, एक्स्ट्राडिशन ट्रीटी के तहत। अब एक्स्ट्राडिशन ट्रीटी के तहत विजय माल्या को भारत लाने की तैयारी चल रही है, ठीक है। इसी के तहत आपने देखा होगा दो चार दिन पहले न्यूज़पेपर वगैरह में सुना होगा कि विजय माल्या ने ऑफर किया है कि ये भारत का सारा पैसा लौटा देंगे, सब कुछ लौटा देंगे। अब क्योंकि इन्हें डर लग रहा है कहीं इन्हें अब भारत की जेल में अपने दिन ना काटने पड़े, इसी वजह से ये बार बार कह रहे हैं। अब हुआ क्या है कि विजय माल्या ने भारत तो इन्हें कोशिश कर रहा है यहां पर लाने की, विजय माल्या ने इसके खिलाफ एक अपील की थी कि मुझे वहां पर ना भेजा जाए, लेकिन अब उसकी अपील को क्या कर दिया गया है, उनकी अपील को खारिज कर दिया है वहां के सुप्रीम कोर्ट ने भी और हाई कोर्ट ने भी। तो करेक्ट आंसर होगा, उनका नाम है विजय माल्या। क्या नाम है? विजय माल्या। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? Which among the following organisation chief Roberto Azevedo has decided to step down early? किस संगठन के प्रमुख रोबर्टो अजवेदो ने जल्दी पद छोड़ने का फैसला किया है? जिन्होंने फैसला कर दिया है, जिनका रॉबर्टो अजवेडो जो कि वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के क्या है, डायरेक्टर जनरल थे, ठीक है, लेकिन इन्होंने क्या किया, एक साल पहले ही अपने पद को खाली करने का फैसला कर दिया। कुछ हुआ होगा, इन्होंने फैसला किया है कि वे वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन को के डायरेक्टर जनरल से इस्तीफा दे देंगे अपने पद से, और ये इस्तीफा कब देंगे, 31 अगस्त 2020 तक तो ये इस पद पर रहेंगे, उसके बाद ये इस पद को छोड़ देंगे, जो कि इनका कार्यकाल जो है 2021 तक था, लेकिन ये अभी एक साल पहले इस पद को छोड़ने जा रहे हैं। WTO world trade organisation, जिसका स्थापना 1 जनवरी उन्नीस सौ पचानवे में हुआ, इसने रिप्लेस किसको किया था, गैट को। इसका फुल फॉर्म आप मुझे बताएंगे, गैट का फुल फॉर्म क्या है? गैट को रिप्लेस किया वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन ने। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का काम क्या है? Reduction of tariffs and other barriers to trade, जिससे कि कोई भी देश किसी भी देश में बिना ज्यादा, आप बोल सकते हैं बिना किसी ज्यादा उसे रोका जाए, ज़्यादा टैक्सेस वगैरह ना देने पड़े, तो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के तहत वो क्या कर सके, कहीं पर भी जाकर अपना व्यापार कर सके जो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के मेंबर्स हैं, और उस पर ज़्यादा टैक्स वैक्स का बोझ भी ना पड़े और वो अपना व्यापार भी कर सके। तो ये काम है वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन को, व्यापार को क्या करना, व्यापार को आसान बनाना, ताकि लोग आराम से व्यापार कर सके एक जगह से दूसरी जगह पर। यह काम है वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का, जिसका स्थापना 1 जनवरी उन्नीस सौ पचानवे को हुआ। गैट को इसने रिप्लेस किया। और इसका बात करें हेडक्वार्टर की, तो इसका हेडक्वार्टर जो है वो है जिनेवा स्विट्जरलैंड में। कहां पर? जिनेवा स्विट्जरलैंड। अब आप लोगों के लिए कुछ क्वेश्चन है, आप क्वेश्चन ऑफ द डे भी बोल सकते हैं। डब्ल्यू एच ओ का फुल फॉर्म क्या है और उसके डायरेक्टर जनरल कौन है? यूनिसेफ यूनिसेफ का स्थापना कब हुआ था, ये आप मुझे कमेंट करके बताएंगे। अभी सीएचएसएल के एग्जाम में पूछा गया। डब्ल्यूबी क्या है, इसका फुल फॉर्म क्या है, और डब्ल्यूबी के आप बोल सकते हैं प्रेसिडेंट कौन है, ये भी आप मुझे कमेंट करके बताएंगे। देखते हैं कितने लोग इसका सही जवाब दे पाएंगे। और दोस्तों अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो मैं क्या समझूं कि आप लोगों को इस वीडियो का जरूरत नहीं है, आप नहीं चाहते कि मैं डेली ये वीडियो लेकर आऊं, तो थोड़ा सपोर्ट किया करो अगर आप चाहते हैं। प्लीज़ लाइक करो, शेयर कर दिया करो, कर दिया करो, पाँच सात ग्रुप में शेयर कर दिया करो अपने दोस्तों भाइयों के साथ, रिश्तेदारों के साथ, उसके साथ, थोड़ा वो भी पढ़े थोड़ा आप भी पढ़े, दोनों जॉब करना है ना, मजा आएगा, तो कर दिया करो। चलो अगले क्वेश्चन पर आते हैं। Central government has set up a new body rice export promotion forum to promote rice export. The REPF will function under aegis of which body? केंद्र सरकार ने चावल निर्यात को बढ़ावा देने के लिए एक नया निकाय स्थापित किया है जिसका नाम है राइस एक्सपोर्ट प्रमोशन फोरम। क्या नाम है? तो चावल के निर्यात को बढ़ावा देने के लिए केंद्र सरकार ने राइस एक्सपोर्ट प्रमोशन फोरम का स्थापना किया है। अब ये rice export promotion forum R E F R E P F किसके तहत काम करेगा? तो आर ई पी एफ जो है ये काम करेगा अपेडा के तहत। अपेडा क्या है? ये एक Ministry of commerce and industry के तहत आता है। किसके तहत? Ministry of commerce industry, ministry of commerce and industry, ministry of commerce and industry के तहत आता है अपेडा, जिसका फुल फॉर्म है agriculture and processed food products export development authority. मैं रिपीट करता हूं, agriculture agricultural and processed food products export development authority, जिसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है और स्थापना हुआ था 1986 में। ये जो है इस संस्था के तहत government of India is responsible, तो इसमें कोई भी जो काम होगा उसके लिए भारतीय सरकार जो है उत्तरदायी होगी अपेडा के। तो अपेडा के तहत काम करेगा आरईपीएफ, जिसका अभी हाल ही में क्या किया गया, स्थापना किया गया। किसके लिए? चावल के निर्यात को बढ़ावा देने के लिए। आपसे एग्जाम में शायद इतना सब ना पूछे, सीधा सीधा ये पूछ ले कि REPF stands for, REPF का फुल फॉर्म क्या है, तो आपको पता होना चाहिए rice export promotion forum. Rice export promotion forum जो है ये आरईपीएफ का स्थापना है, जिसके तहत चावल के निर्यात को बढ़ावा दिया जाएगा और ये काम करेगा अपेडा के तहत, जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंडर काम करता है। ठीक है, ministry of commerce and industry. अगले क्वेश्चन पर आते हैं। Name the Indian state which has plan to provide tap connection to supply water to all rural families by December 2022 under the Jal Jeevan Mission. उस भारतीय राज्य और या फिर केंद्र प्रशासित प्रदेश का नाम बताओ जिसने जल जीवन मिशन के तहत दिसंबर 2022 तक सभी ग्रामीण परिवारों को पानी की आपूर्ति के लिए नल कनेक्शन देने की योजना बनाई है। तो मतलब एक योजना है जल जीवन मिशन के तहत कि ग्रामीण के हर ग्रामीण में ग्रामीण आप बोल सकते हैं गांवों में रहने वाले हर ग्रामीण के घर में जो है टैप कनेक्शन, नल कनेक्शन लगाए जाएंगे ताकि उन तक पानी पहुंच सके। और जल जीवन मिशन के तहत जो टारगेट रखा है पूरे राष्ट्र में वो 2000, अगर आप जानना चाहते हैं तो वो है 2024-25। कब है? 2024-25 तक जो है हर एक घर तक पानी पहुंचाना, टैप कनेक्शन लगाना, ये भारतीय सरकार का लक्ष्य है। लेकिन दो राज्यों ने घोषणा कर दी है कि वे 2022 तक इस टारगेट को अचीव करेंगे। और वे दो राज्य कौन-कौन से हैं? हरियाणा और जम्मू कश्मीर। कौन-कौन से हैं? हरियाणा और जम्मू कश्मीर। अगर हम बात करें जे एंड के की, जम्मू कश्मीर की, तो जम्मू कश्मीर की बात करने से पहले आज मैं कहूंगा अब कॉपी पेन निकाल लो अगर अभी तक नहीं निकाला है तो। जम्मू कश्मीर की बात करें तो याद रखना जितनी भी झीलें हैं, जितनी भी लेक हैं, जिनके लास्ट में नाग आ जाए, याद रखना वो जम्मू कश्मीर में है। कहां पर है? जम्मू कश्मीर में। जितनी भी झील है जिनके लास्ट में नाग आए वो जम्मू कश्मीर में है। 31 अक्टूबर 2019 को इसको जो है एक यूनियन टेरिटरी का दर्जा मिला। किसको? जम्मू कश्मीर को। 31 अक्टूबर 370 धारा यहां से खत्म हो गई। टोटल डिस्ट्रिक्ट जम्मू कश्मीर के अंदर 20 है। यहाँ के लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है? गिरीश चंद्र मुर्मू, जीसी मुर्मू आप बोल सकते हैं, लेफ्टिनेंट गवर्नर है और ये पहले लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं। कहाँ के? जम्मू कश्मीर के। यहां से एक और सवाल बनता है, जम्मू कश्मीर के पहले राज्यपाल कौन थे? First governor of Jammu Kashmir, बहुत बार करा चुका हूं, कमेंट करके बताइएगा। अगर हम बात करते हैं जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट की, ये कुछ लेटेस्ट क्वेश्चन है, तो यहाँ के मुख्य न्यायाधीश कौन है? जे एंड के हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश तो वो है गीता मित्तल। कौन है? गीता मित्तल जो है ये जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट की मुख्य न्यायाधीश है। अभी हाल ही में आपने रजनीश ओसवाल का नाम सुना होगा। रजनीश ओसवाल कौन है? रजनीश ओसवाल, रजनीश ओसवाल वो पहले जज बन गए हैं जम्मू हाई कोर्ट, जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट में, जिसने भारतीय संविधान के तहत शपथ ली। भारतीय संविधान के तहत शपथ लेने वाले जम्मू कश्मीर के पहले जज बने हैं रजनीश ओसवाल, क्योंकि इससे पहले 370 धारा थी और जम्मू कश्मीर का खुद का एक संविधान था। लेकिन अब पहली बार ऐसा हुआ कोई एक जज बना जिसने भारतीय संविधान के तहत शपथ ली, उसका नाम है रजनीश ओसवाल। अगर मैं यहां की बात करूं, अभी हाल ही में कुछ दिन पहले जम्मू कश्मीर के नए मुख्य चुनाव आयुक्त चुने गए थे, new electoral commissioner of Jammu Kashmir, that is Hridesh Kumar. कौन है? हृदयेश कुमार जो है यहाँ के नए मुख्य चुनाव आयुक्त हैं। कौन? हृदयेश कुमार। ठीक है, अभी हाल ही में चौथे सलाहकार के रूप में किसे नियुक्त किया गया था? लेफ्टिनेंट गवर्नर के चौथे सलाहकार के रूप में आप मुझे कमेंट करके बताएंगे। यहां पर कुछ और झील है जो मैं एक तो मैंने बताया नाग, जिसके लास्ट में नाग आ जाए, जैसे शेष नाग, तो ये कहां पर है? जम्मू कश्मीर के अंदर। जैसे डल और वूलर, डल झील और वूलर झील ये दोनों जम्मू कश्मीर के अंदर है। वूलर झील एशिया की ताजे पानी की सबसे बड़ी झील है। वूलर झील जो है ये एशिया की ताजे पानी की सबसे बड़ी झील है। अब थोड़ा सा हरियाणा के बारे में जान लेते हैं जल्दी से। हरियाणा मतलब हर मतलब भगवान का स्थान आप बोल सकते हैं। हरियाणा मतलब हरि मतलब भगवान, ठीक है। हरियाणा का मतलब है भगवान का स्थान। यहाँ पर दो नेशनल पार्क हैं और दोनों से ही क्वेश्चन पूछा जा चुका है। एक है Sultan national park, Sultanpur national park और दूसरा है कालेसर नेशनल पार्क। कौन कौन से? सुल्तानपुर और कालेसर। यहाँ पर दो ये राष्ट्रीय उद्यान पार्क है। एक नवंबर 1956 आई थिंक है ना, याद चेक कर लेना, मैं उन्नीस सौ छप्पन और उन्नीस सौ छिहत्तर में थोड़ा नाइनटीन फिफ्टी सिक्स ही है। एक नवंबर 1956 को इसका स्थापना हुआ। फरीदाबाद यहाँ का सबसे बड़ा शहर है हरियाणा का। अगर बात करते हैं डिस्ट्रिक्ट की, टोटल बाईस है। गवर्नर है यहाँ के सत्यदेव नारायण आर्य, सीएम है मनोहर लाल खट्टर, डिप्यूटी सीएम आप मुझे कमेंट करके बताएंगे यहाँ के डिप्यूटी सीएम कौन है। डिप्यूटी सीएम जिसकी वजह से पूरा जब यहाँ पर इलेक्शन हुए थे, आप बोल सकते हैं कांग्रेस अगर सत्ता में आ सकती थी तो इनकी वजह से सत्ता से बाहर हो गई थी। राज्यसभा की टोटल सीटें पाँच है, लोकसभा की टोटल सीटें यहाँ से दस है। एरिया के अकॉर्डिंग ये आता है इक्कीसवें स्थान पर और पॉपुलेशन के अकॉर्डिंग ये आता है अट्ठारहवें स्थान पर। पानीपत की तीनों लड़ाइयाँ बहुत फेमस है हरियाणा से, पानीपत की तीनों लड़ाई, इसके बारे में आप मुझे बताएंगे। पहली लड़ाई कब हुई किसके बीच में, दूसरी कब हुई किसके बीच में और तीसरी कब हुई किसके बीच में। नहीं पता तो आप पढ़ेंगे आज। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? In which region of the world the largest annual rate of net forest loss in 210 to 20 reported? ठीक है, क्या हुआ विश्व का किस क्षेत्र में 2000 से 2020 में, 2010 से लेकर 2020 में सबसे बड़ा वार्षिक दर जो है क्या हुआ यहां पर शुद्ध वन हानि, मतलब एक चीज से ये क्या है कि यहां पर जंगल जो है कम हो गए हैं, तो वो कौन सा है सबसे ज्यादा जंगल कहां पर कम हुए, किस कॉन्टिनेंट के अंदर? That is Africa. Africa के अंदर जो है जंगल 2010 से 2020 के बीच में कम हुए हैं। वहीं पर अगर मैं एशिया की बात करूं, एशिया में बढ़े हैं। एशिया वो कॉन्टिनेंट रहा जहां पर जंगल की संख्या बढ़ी है, फॉरेस्ट कवर एरिया बढ़ा है, लेकिन अफ्रीका में ये घटा है। अफ्रीका के बाद दूसरे स्थान की बात करूं कि अफ्रीका के बाद वो कौन सा स्थान है, साउथ अमेरिका। साउथ अमेरिका में भी जो है जंगल की स्थिति जो है कम हुई है। एशिया में सबसे ज़्यादा बढ़ी, उसके बाद ओशियाना आता है, ओशियानिया वहाँ पर भी बढ़ी है और यूरोप के अंदर भी। लेकिन अफ्रीका, साउथ अमेरिका ये कुछ वो पार्ट्स हैं जहाँ पर ये घटा है। ठीक है, अफ्रीका के अंदर सबसे कम जो है जंगल की स्थिति सबसे कम रही, घटी है सबसे कम। ठीक है, अब अफ्रीका के बारे में कुछ फैक्ट्स बता देता हूँ, कॉपी पेन आपने निकाल ही रखे होंगे। जैसे डार्क कॉन्टिनेंट किसको बोला जाता है, तो वो अफ्रीका ही है, इसको डार्क कॉन्टिनेंट भी हम बोलते हैं, डार्क कॉन्टिनेंट। ठीक है, ये दूसरा सबसे बड़ा क्या है? कॉन्टिनेंट है, दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप है और दूसरा सबसे बड़ा जनसंख्या वाला महाद्वीप भी अफ्रीका ही है। अगर मैं बात करता हूं प्राइम मेरिडियन और इक्वेटर, दोनों इसको कट करते हैं अफ्रीका को, प्राइम मेरिडियन भी और इक्वेटर भी। अगर बात करें वर्ल्ड हॉटेस्ट प्लेस, विश्व का सबसे गर्म स्थान, तो वो इथियोपिया ही है। इथियोपिया ये भी अफ्रीका के अंदर है। विश्व का सबसे गर्म स्थान इथियोपिया, ये कहां पर है? ये भी अफ्रीका के अंदर है। सबसे बड़ा डेजर्ट सहारा डेजर्ट कहां पर है? अफ्रीका के अंदर है। ठीक है, तो ये कुछ फैक्ट्स थे अफ्रीका से। अब बढ़ते हैं आगे। अगला क्वेश्चन क्या है? Name the Indian state which has launched Matru Smriti scheme to utilise 50,000 acre barren land in 6 districts for income generating activities. उस भारतीय राज्य का नाम बताओ जिसने आय पैदा करने वाली गतिविधियों के लिए 6 जिलों में 50,000 एकड़ बंजर भूमि का उपयोग करने के लिए मातृ स्मृति योजना शुरू की है। मातृ स्मृति योजना, तो मातृ स्मृति योजना स्टार्ट की गई वेस्ट बंगाल द्वारा। किसके द्वारा? पश्चिम बंगाल। अब पश्चिम बंगाल के आप मुझे कमेंट करके बताएंगे सीएम और गवर्नर के बारे में, पश्चिम बंगाल के सीएम और गवर्नर कौन है। अभी हाल ही में पश्चिम बंगाल द्वारा एक ऐप लॉन्च किया गया था माइग्रेंट वर्कर्स के, कि जो लोग वेस्ट बंगाल को छोड़कर अपने राज्य में जाना चाहता चाहते हैं, उस ऐप का नाम आप मुझे बता सकते हैं। मैंने 3 दिन तक आपको ये रिवाइज कराया था, उस ऐप का नाम बताइएगा। देखते हैं कितने लोगों को चीजें याद रहती हैं। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। एंड अगला क्वेश्चन पर जाने से पहले अभी भी कुछ स्टूडेंट्स 15-20 ऐसे बचे हुए हैं जिन्होंने लाइक का बटन नहीं दबाया। देखना यार, पैसे वैसे तो नहीं दे रखे ना वीडियो के लिए, फ्री ऑफ कॉस्ट है तो दबा दो यार, एक लाइक ही तो दबाना है। Name the person who has been awarded with Vice Admiral G M Hiranandani Memorial Rolling Trophy for the year 2020। उस व्यक्ति का नाम बताओ जिसे Vice Admiral G M Hiranandani Memorial Rolling Trophy से सम्मानित किया गया। तो उस व्यक्ति का नाम है अक्षय कुमार। कौन है? अक्षय कुमार को हीरानंदानी मेमोरियल रोलिंग ट्रॉफी से सम्मानित किया गया। आप क्या सोच रहे हैं, ये जो बॉलीवुड एक्टर वो अक्षय कुमार की बात हो रही है यहाँ पे? नहीं, यहाँ पर जो अक्षय कुमार की बात हो रही है ये लेफ्टिनेंट कमांडर हैं, lieutenant commander of Southern Naval Command, lieutenant commander of Southern Naval Command Akshay Kumar को जो है हीरानंदानी मेमोरियल रोलिंग ट्रॉफी से सम्मानित किया गया। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? अक्षय कुमार। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अब ये कुछ क्वेश्चन जो हैं ये आज मैंने आप लोगों के लिए कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चन डाले हैं, ये बताना आप लोगों के लिए कैसे लगेंगे, क्यों डाले हैं उसका रीजन भी आपको समझ आएगा। अभी हाल फिलहाल में कुछ चीजें हुई जिनको मैंने थोड़ा आपको current affairs में बताया, कुछ अलग से लिखवाया, लेकिन मैंने फिर सोचा आप लोगों के लिए 3-4 क्वेश्चन डेली स्टैटिक जीके से डालूं, वे क्वेश्चन जो एग्जाम्स ओरिएंटेड हैं और एग्जाम में आएंगे डेफिनेटली। जैसे Naku La Pass is located in which state, Naku La pass किस राज्य में स्थित है? तो ये है सिक्किम में। अब ये क्वेश्चन क्यों डाला है? क्योंकि नाकुला पास दर्रे के पास ही भारत और चाइना के जो सिपाही हैं आपस में भिड़ गए थे। ठीक है, कहां पर? सिक्किम बॉर्डर पर सिक्किम बॉर्डर पर जो सिक्किम और चाइना पे, सिक्किम में भारत और चाइना के बीच में बॉर्डर है, वहीं पर नाकुला पास, नाकुला दर्रे के पास जो है कुछ भारतीय सैनिक आप भारतीय सैनिक और चीनी सैनिक आपस में भिड़ गए थे। एक और खास बात है, जहां पर ये जो सिक्किम बॉर्डर है यहाँ पर जब ये पेट्रोलिंग के लिए जाते हैं तो अपना हथियार लेकर नहीं जाते, ना चाइना के ना ही भारत के। ये आपस में पत्थरबाजी, कभी पहलवानी दिखाते हैं तो आपस में भिड़ जाते हैं, ठीक है, वहां पर गोलीबाजी नहीं होती है। तो ये है सिक्किम में नाकुला पास जो है ये कहां पर है? ये सिक्किम में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, where is ICMR National AIDS Research Institute located? ICMR राष्ट्रीय एड्स अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? अभी हाल ही में आईसीएमआर के बारे में आपने कल पढ़ा था, तो मैंने सोचा ये क्वेश्चन भी आपका आज डाल देता हूँ। आईसीएमआर तो आप जानते होंगे, इसका फुल फॉर्म आप मुझे कमेंट करके बताएंगे आईसीएमआर का फुल फॉर्म क्या है। तो नेशनल एड्स रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ पर है? पुणे में है, पुणे में है और इसका स्थापना 1992 में हुआ था, उन्नीस सौ बानवे में, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन है, who is the director general of food and agriculture organisation. तीन दिन पहले हमने फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड एक क्वेश्चन किया था, तो आज मैंने एक क्वेश्चन डाल दिया है कि बताओ फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के डायरेक्टर जनरल कौन है। तो उनका नाम है क्यू यू डोंगयू। क्यू यू डोंगयू जो है ये खाद्य और कृषि संगठन के महानिदेशक है, ठीक है। ये नाइन नौवे डायरेक्टर जनरल है, नौवे महानिदेशक है एफ ए ओ के। इसका स्थापना की बात करें तो अक्टूबर 16 1945 में इसका स्थापना हुआ था और 2023 तक ये अपने पद पर बने रहेंगे। तो ये नाम एक बार याद कर लेना, 2023 तक आपके काम आएगा। क्यू यू डोंगयू जो है ये फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के क्या है, महानिदेशक है, डायरेक्टर जनरल है। तो दोस्तों ये थे आज के हमारे डिटेल्स में Current Affairs. अब समय है किसका, वन लाइनर्स Current Affairs को देखने का, पढ़ने का और आगे निकलने का, क्योंकि जो छोटी मोटी चीजें बची हैं उनको अच्छे से एक बार देख लिया जाए और थोड़ी सी चीजों का रिवीजन कर लिया जाए। तो चलो देख लेते हैं। और सबसे पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने, एक मिनट होल्ड करिएगा, माफी चाहता हूं, एंड ये रही। तो बताइएगा, हाल ही में किस भारतीय मुक्केबाज को नाडा के डिसिप्लिनरी पैनल में दोबारा शामिल किया गया है? उनका नाम क्या है? अखिल कुमार। तो अखिल कुमार को जो है नाडा के डिसिप्लिनरी पैनल में दोबारा शामिल कर लिया गया है। क्वेश्चन नंबर टू, जम्मू कश्मीर और किस राज्य ने 2022 तक सभी ग्रामीण क्षेत्रों में नल कनेक्शन पहुंचाने की योजना तैयार की? तो जम्मू कश्मीर और हरियाणा ने। क्वेश्चन नंबर थर्ड, हाल ही में टीवीएस ग्रुप और सुंदरम मेडिकल फाउंडेशन ने किस आईआईटी के साथ मिलकर द सुंदरम वेटागो नामक श्वसन यंत्र विकसित किया? तो TVS group, Sundaram medical foundation और आईआईटी मद्रास ने मिलकर स्टार्ट किया है एक श्वसन यंत्र डेवलप किया है जिसका नाम है द सुंदरम वेटागो। क्या नाम है? The Sundaram Vetago. Question number fourth, भारतीय खेल प्राधिकरण ने लॉकडाउन के बाद प्रशिक्षण पर फिर से शुरू करने के लिए किसकी अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया? तो वो होंगे रोहित भारद्वाज की अध्यक्षता में। तो रोहित भारद्वाज की अध्यक्षता में बनेगी एक समिति और इसका उद्घाटन जो है, इसका जो शुरुआत की गई है की गई भारतीय खेल प्राधिकरण द्वारा। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, हाल ही में नेशनल डेवलपमेंट बैंक ने भारत के लिए कितने डॉलर की आपातकालीन सहायता ऋण को मंजूरी दी है? तो वो दी है एक बिलियन डॉलर की। किसकी? एक billion dollar. Question number six, हाल ही में जारी ग्लोबल एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स में भारत किस स्थान पर रहा? तो ग्लोबल एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स में भारत रहा चौहत्तरवें स्थान पर। क्वेश्चन नंबर सेवन, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण की नई महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण की नई महानिदेशक बन गई है वी विद्यावती। कौन बनी है? वी विद्यावती जो है ये एएसआई की नई डायरेक्टर जनरल बन गई है। तो दोस्तों अब आप लोगों के लिए कल से कल से क्या आज शाम चार बजे से रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाएंगे। जिन लोगों को मई के सारे current affairs चाहिए वन लाइनर्स की फॉर्म में, लगभग 400 450 current affairs, सारे सेलेक्टेड current affairs होते हैं मेरे, आप लोगों को पता ही है, तो उन लोगों के लिए रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुका है। और ये रजिस्ट्रेशन जो चलेगा ये आप लोगों का आज चार बजे से स्टार्ट हो जाएगा और इसके लिए आप इस नंबर पर ट्वेंटी फाइव रुपीज़ पे करके अपना नाम रजिस्टर करा सकते हैं। और पंद्रह से लेकर, मतलब आज सोलह तारीख है, सोलह तारीख से लेकर पच्चीस तारीख तक सिर्फ इन current affairs का कॉस्ट पच्चीस रुपये रहेगा। पच्चीस तारीख के बाद ये इन current affairs का कॉस्ट तीस रुपये हो जाएगा और ये रहेगा पाँच जून तक, ठीक है, तीस रुपये पाँच जून तक, और उसके बाद उसका कॉस्ट हो जाएगा फिफ्टी रुपीज़। तो अभी आपके पास मौका है, जितनी जल्दी हो सके आज ही अपना नाम रजिस्टर करा लें और पाँच जून को आपके आपके पास ये current affairs भेज दिए जाएंगे पूरे महीने के, ठीक है। तो मौका है, अभी जल्दी से अपना नाम रजिस्टर कराएं। अगला क्वेश्चन है, अब एक बार रिवाइज कर लेते हैं जल्दी से, किस भारतीय मुक्केबाज को नाडा के डिसिप्लिनरी पैनल में दोबारा शामिल किया गया? Akhil Kumar. Question number two, Jammu Kashmir और किस राज्य ने 2022 तक सभी ग्रामीण क्षेत्रों में नल कनेक्शन पहुंचाने की योजना तैयार की? जम्मू कश्मीर और हरियाणा। बहुत बढ़िया, बोलिए, बोलने के लिए दे, देता हूं ताकि आप बोलकर रिवाइज करें। TVS group, Sundaram medical foundation और किस आईआईटी के बीच में एक आ, समझौता हुआ और इन तीनों ने मिलकर एक डेवलप किया है द सुंदरम बेटागो, आईआईटी मद्रास। भारतीय खेल प्राधिकरण ने लॉकडाउन के बाद प्रशिक्षण फिर से शुरू करने के लिए किसकी अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया? Rohit Bhardwaj. National development bank ने भारत को कितने डॉलर की आपातकालीन सहायता ऋण को मंजूरी दी?
एक billion dollar. Question number six, global energy transition index में भारत किस स्थान पर रहा? चौहत्तरवें। क्वेश्चन नंबर सेवंथ, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण की नई महानिदेशक कौन बन गई है? वी विद्यावती। अब बढ़ते हैं आगे। तंजावुर नेती वर्क्स और अरम्बतुर वुड नकाशी को जीआई टैग मिला है। तो जो ये तंजावुर आ, किस राज्य की है ये तंजावुर नेती वर्क्स और अरम्बा अरम्बतुर वुड नकाशी? तमिलनाडु की। कहाँ की है? तमिलनाडु। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ, हाल ही में किस राज्य सरकार ने बेरोजगार युवाओं को नौकरी देने के लिए होप पोर्टल लॉन्च किया? तो होप पोर्टल किसके द्वारा लॉन्च किया गया? उत्तराखंड। अब आप लोगों के लिए सवाल है, होप का फुल फॉर्म क्या है? होप का फुल फॉर्म क्या है? ये मैंने आपको कल बताया था। दूसरा सवाल आप लोगों के लिए, सीबीएसई के नए चेयरमैन कौन बन गए हैं और सीबीएसई का फुल फॉर्म क्या है? रिवाइज कर लो एक बार जल्दी से। क्वेश्चन नंबर टेंथ, किस देश ने सोशल डिस्टेंसिंग करने के लिए आई फील यू ब्रेसलेट विकसित किया है? इटली ने। किसने किया है? इटली ने किया है I feel you bracelet. Italy का राजधानी कहां पर है? कमेंट करके बताएंगे। क्वेश्चन नंबर इलेवन, आईसीसीआर ने, एक मिनट होल्ड ऑन, हाँ, आईसीसीआर ने किस नाम से एक सॉन्ग रिलीज किया? ICCR united we fight. ICCR का फुल फॉर्म क्या है? कमेंट करो, नहीं पता तो भाई पुरानी वीडियोस देखो। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ, किसानों को फसल उगाने के निर्देश देने वाला देश का पहला राज्य? तेलंगाना। पढ़ा चुका हूं इस क्वेश्चन के बारे में कि तेलंगाना वो राज्य बन गया है किसानों को जो बताएगा क्या उगाना है क्या नहीं उगाना है। अब एक बार रिवाइज करते हैं फटाफट। तंजावुर नेती वर्क्स और अरम्बतुर वुड नकाशी को जीआई टैग मिला है, ये किस राज्य के हैं? बोलिए। बहुत बढ़िया, तमिलनाडु के सीएम और गवर्नर। पढ़ो एक बार जल्दी से। क्वेश्चन नंबर नाइन, बेरोजगार युवाओं को नौकरी देने वाला होप पोर्टल लॉन्च किया गया है किस राज्य सरकार द्वारा? Hope portal Uttarakhand. Social distancing करने के लिए आई फील यू ब्रेसलेट किसने विकसित किया? इटली। क्वेश्चन नंबर इलेवन, आईसीसीआर ने किस नाम से एक सॉन्ग रिलीज किया है? United we fight. Question number twelve, फसल उगाने के निर्देश देने वाला देश का पहला राज्य है? तेलंगाना। अब एक बार इंग्लिश में जल्दी से रिवाइज कर लेते हैं, फिर लास्ट में आप लोगों के लिए होगा question of the day. Which state became first in the country to give instruction to farmers to grow crops? Telangana. Question number two, which Indian boxer has been included in the disciplinary panel of NADA for the second time?
Akhil Kumar. Question number third, J and K and which state has prepared a plan to provide tap water connection to all rural areas by 2022? Haryana. Question number fourth, TVS Group and Sundaram Medical Foundation together with which IIT developed a respirator called the Sundaram Ventago? IIT Madras. Next question, Sports Authority of India has constituted a committee under whose chairmanship to resume training after lockdown? Rohit Bhardwaj. Question number 6, NDP, National Development Bank approved how much dollar emergency aid loan for India? $1 billion. Question number 7, what position did India hold in released Global Energy Transition Index? 74th. Next question, who has been appointed as the new Director General of India Archaeological Survey? And the correct answer is V. Vidyavati. Question number 9, which states Thanjavur Neti Works and Aramvur Woods Carving got GI tag? Tamil Nadu. Question number 10th, which government launches the Hope Portal to help unemployment youth to get job opportunities? And that is Uttarakhand. I feel you bracelet to ensure social distancing was developed by which country? Italy. Which song did ICCR release recently? United we fight. दोस्तों ये थे आज के हमारे सभी इंपॉर्टेंट current affairs वन लाइनर्स की फॉर्म में और डिटेल्स में। अगर अभी तक लाइक नहीं किया है तो क्या लाइक बनता है अब? बहुत बढ़िया। कितने नए स्टूडेंट्स हैं जो आज पहली बार आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन जरूर दबा लेना, सभी दबा लेना अगर नहीं दबाया है, ताकि आपको जो है मिलते रहे क्या अपडेट्स वीडियो का। अब आज लोगों आप लोगों के लिए question of the day, photosynthesis needs. Photosynthesis needs, photosynthesis को किसकी जरूरत होती है? Photosynthesis needs and the options are first sunlight, सूरज की रोशनी, and second option is water, third is chlorophyll and fourth is all of these. ठीक है, सूरज की रोशनी, क्लोरोफिल, पानी या ये सभी। Photosynthesis needs sunlight, chlorophyll, water या ऑल ऑफ दीज। तो दोस्तों ये थे आज के हमारे important current affairs plus question of the day. मिलते हैं रात को 8 बजे, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय Bharat, take care, love you all.